हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने java के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। और अभी तक देखिए हमने java में 41 वीडियोस को अपलोड कर दिया था। तो अगर आपने ये सारे 41 वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप इनको प्लीज़ देख लो। ओके, तो अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे कि जो भी हम लोगों ने कोडिंग की थी वहाँ पर हम लोगों ने नोटपैड पर कोडिंग किया था और हम लोग अपने कमांड प्रॉम्प्ट सीएमडी को यूज़ करके हम लोग अपने प्रोग्राम को लिख रहे थे। इवन प्रोग्राम को रन करने के लिए हम लोग कुछ कमांड्स लिख रहे थे, तब हमारा java का प्रोग्राम रन हुआ करता था। तो अब हम लोग आज से क्या करेंगे कि हम लोग कुछ एडवांस आईडीई को डाउनलोड करेंगे जो अक्सर इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होता है। वहाँ पर हम लोग कभी भी नोटपैड को यूज़ नहीं करते हैं java की कोडिंग लिखने के लिए, तो इसलिए हमें उन आईडीई से फेमिलियर होना पड़ेगा। हमारे पास कई सारी आईडीज़ हैं, जैसे हो गया eclipse हो गया, इंटेलिजे हो गया, है ना, नेटबीन्स हो गया। तो मोस्ट प्रीफरली जहाँ तक आ, आ, जो आईडीज़ यूज़ होती हैं वो है eclipse और इंटेलिजे। तो यहाँ पर हम लोग आज eclipse IDE को डाउनलोड करने वाले हैं। ओके, और उसके बाद हम लोग जब इंस्टॉल कर लेंगे, डाउनलोड इंस्टॉल कर लेंगे, तो हम लोग अपनी eclipse IDE में, हम लोग अपनी उस आईडीई में कोड को लिखेंगे और वहाँ पर सिंपली हम लोग सब कुछ जीयूआई फॉर्मेट में होगा, तो वहाँ पर हम लोग सिंपली बटन को क्लिक कर दिया करेंगे और हमारा प्रोग्राम रन हो जाएगा। तो ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है और न केवल हमारा वहाँ पर सिंपल तरीके से प्रोग्राम को हम लोग अपने रन कर सकते हैं, बल्कि जो हमारे प्रोजेक्ट, जो हमारा प्रोजेक्ट होगा उसका पूरा पूरा स्ट्रक्चर भी आपको मिल जाता है और इसीलिए आईडीई हमेशा यूज होती हैं। ओके, आईडीई का मतलब होता है integrated development environment. Okay, environment है जहां पर आप कोड को लिख सकते हो, एग्जीक्यूट कर सकते हो। ओके, तो चलिए हम लोग eclipse IDE को डाउनलोड करते हैं, यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं। ओके, तो अगर आपको डाउनलोड करना है सिंपली eclipse, तो आप लिखिए कोई भी अपना फेवरेट ब्राउजर ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आप सिंपली eclipse download कर दीजिए। फॉर विंडोज जो कुछ भी लिखना है लिख दीजिए, eclipse आप सिंपली डाउनलोड कर दीजिए। तो यहाँ पर जो पहली वेबसाइट मिलेगी आपको ये eclipse डॉट ओ आर जी वाली, इसको आप ओपन कर लीजिए। और देखिए हम लोग यहाँ पर जब आ जाएंगे पहली बार तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिल रहा है हम लोग देख लेते हैं। अच्छा, अभी हम लोग जो प्रोग्राम लिखेंगे वो Core Java का प्रोग्राम लिखेंगे। ओके, आगे चल के जब मैं आपको सर्वलेट, जेएसपी वगैरह पढ़ाऊंगा या स्प्रिंग फ्रेमवर्क जो भी हम लोग बनाएंगे, जो हम लोग जब वेब टेक्नोलॉजीज की बात करेंगे तो वहाँ पर हम लोग जो eclipse यूज़ करेंगे वो वेब डेवलपमेंट के लिए यूज़ करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग जो eclipse का जो थोड़ा सा एडवांस वर्जन है जिसको हम लोग वेब टेक्नोलॉजी, वेब डेवलपमेंट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, वही हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर सिंपली आइए, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर कुछ नहीं है। आ, मैं यहाँ पर चलता हूँ, इसको आप डाउनलोड मत करना, हम लोग देख लेते हैं अभी कहाँ से डाउनलोड करना है। यहाँ पर डाउनलोड पैकेज है, यहाँ पर आप आइए और यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ नीचे आइए। हाँ, यहाँ पर नीचे जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको लिखा है ना Eclipse IDE for enterprise Java and web developers, इस वाली चीज़ को हमें डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर सिंपली आप इसको क्लिक करिए, ओपन करिए। यहाँ से भी डाउनलोड का शायद ऑप्शन था, कर सकते थे। और उसके बाद आप यहाँ पर आ जाओगे Eclipse IDE for enterprise Java and web developers. और इस eclipse को डाउनलोड करने के बाद आप क्या-क्या कर सकते हो, यहाँ पर उन्होंने सब चीज़ें सब कुछ लिखा हुआ है। ओके, और यहाँ पर देखिए ऑप्शन भी मिल रहा है डाउनलोड करने का, तो यहाँ से हम लोग यही इंस्टॉलर को डाउनलोड कर लेंगे। ओके, अच्छा आप डायरेक्ट भी लिख दीजिए, यहाँ पर जैसे लिख दीजिए Eclipse download Eclipse for Java enterprise. Okay, ऐसे आप सर्च कर लीजिए। ओके, ऐसे कुछ भी आप कर लीजिए तो हो सकता है आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाए। ये यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए लिखा है Eclipse ID for Java EE developers enterprise, वो एडवांस की बात कर रहा है उसके डेवलपर्स के लिए। ओके, तो भी आप यहीं पर डायरेक्ट आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर देखिए लिखा है Java ID for Java, Java E developers, यहाँ पर भी वही सारी चीज़ें मेंशन है और यहाँ पर भी वही सारी चीज़ें मेंशन है। आप किसी को भी डाउनलोड कर लीजिए, चाहे यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए या यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। ओके, चलिए मैं यहीं पर क्लिक कर देता हूँ, आप डायरेक्ट यहाँ पर टाइप करके आ जाइए और यहाँ से सिंपली डाउनलोड कर लीजिए। अच्छा, एक बात मैं आपको बता दूँ, अभी ये डाउनलोड यहाँ पर क्लिक कर देंगे, डाउनलोड हमारा इंस्टॉल स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे हम लोग यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे हमारा डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए हमने eclipse डाउनलोड करके रखा है, तो मैं आपको सारे स्टेप्स दिखाने वाला हूं, मैं फिर से उसको डाउनलोड इंस्टॉल नहीं करूंगा। ओके, तो हमारे पास यहाँ पर देखिए eclipse पहले से ही है, यहाँ पर भी हमने उसको करके रखा है। तो आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। ओके, फिर यहाँ पर देखिए आपको मैसेज मिल रहा है thank you for download for your download, और यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। आप इसको ओपन कर लीजिए, ये थोड़ा सा बड़ी फाइल है, आप देखिए वन जीरो टू एम बी की फाइल है। ओके, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर रिकॉर्डिंग को पुश कर देता हूँ, ये डाउनलोड हो जाता है, तब मैं आपसे मिलता हूँ। ठीक है, तो यार यहाँ पर देखिए हमारी जो ये फाइल थी वन जीरो टू एम बी की फाइल थी, ये डाउनलोड हो चुकी है। सिंपली आप इसको यहीं पर क्लिक कर दीजिए, शो इन फोल्डर में, ये आपको फोल्डर में ओपन करके दे देगा। तो यहाँ पर देखिए आपको ये मिल चुका है। ओके, तो इसमें आप सिंपली डबल क्लिक करिए और डबल क्लिक करने के बाद मैं इसको क्या करता हूँ, मैं सब कुछ बंद कर देता हूँ। और डबल क्लिक करने के बाद आप वेट करिए। ओके ओके, यहाँ पर थोड़ा सा आप वेट करिए, ये ओपन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। अगर आपके सिस्टम में आपको मांगता है अलाउ करने के लिए तो आप सिंपली उसको अलाउ कर देना और यहाँ से ये इस तरह से जो eclipse इंस्टॉलर है ये अपना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो इसको यार थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, मैं आपको स्टेप दिखा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फिर ये क्या दिखाएगा, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखा रहा है। ओके, कई सारे आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहा है कि आप eclipse को इंस्टॉल करना चाहते हो तो आप क्यों इंस्टॉल करना चाह रहे हो उसको, इस eclipse को। ओके, यहाँ पर आप देखिए आपको कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखा रहा है। तो जो हम लोग eclipse इंस्टॉल करेंगे वो अपने java इंटरप्राइज java डेवलपमेंट के लिए, जो यहाँ पर हम लोग वेब डेवलपमेंट करने वाले हैं वेब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, उसके लिए हम लोग अपने eclipse को इंस्टॉल करेंगे। तो ये सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये वाला हम लोगों को चाहिए, तो इसको हम लोग सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे और जैसे हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए वो इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है। और ये java का जो ये यहाँ पर देखिए जो इस eclipse को डाउनलोड करने के लिए जो java का वर्जन चाहिए वो इलेवन प्लस, इलेवन प्लस होना चाहिए, तो हमने 14.0.2 इंस्टॉल करके रखा है। ओके, ये हमने आपको अपने इसी पहले वीडियो में बताया था कि किस तरह से आप JDK 14 को इंस्टॉल कर सकते हो। तो देखिए इसने ऑटोमेटिक हम उसने ऑटोमेटिक पाथ को ले लिया है। अब सिंपली आपको यहाँ पर इंस्टॉल कर देना है और ये इंस्टॉल हो जाएगा। हमने इंस्टॉल करके रखा है, फिर भी मैं कर देता हूँ एक बार, देखते हैं क्या होता है आगे। ओके, तो ये देखिए यहाँ पर जो इंस्टॉलेशन है ये स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर देखिए आपको ये थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये बड़ी फाइल होगी, तो ये फाइल इन द सेंस आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ सकता है। और फिर भी देखिए हमने यहाँ पर इंस्टॉल करके रखा है, फिर भी हमने कर दिया, तो हो सकता है मेरे में जल्दी से हो जाए, वही हो सकता है रिफ्रेश कर दे सारी चीज़ें। तो यहाँ पर देखिए इसको वेट करिए आप। यहाँ पर आपको हो सकता है कि बीच में थोड़ा सा वार्निंग इस तरह से कुछ दिखाए कि कुछ स्लो था, उसको कुछ भी आपको छोड़ देना है और इसके इसके कंप्लीट होने का आपको वेट करते रहना है। ओके, जब ये कंप्लीट हो जाएगा इसका मतलब आपका सक्सेसफुली जो ये eclipse IDE है वो आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो चुका है, डाउनलोड हो चुका है और आप उसको यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर ये अपना सब कुछ दिखाता रहता है, very slow from hello something कुछ, उससे आपसे कोई मतलब नहीं। ओके, तो वेट करिए इसको। तो गाइज ये अभी तक इतना इंस्टॉल हो पाया है यहाँ पर, तो ऑलरेडी जाके देखिए मैंने पहले इंस्टॉल करके रखा है, तो मैं इसको ना कैंसिल कर देता हूँ यहाँ से। और मैं आपको बताता हूँ जब वो इंस्टॉलेशन फिनिश होगा तो आपको कुछ इस तरह से विंडो दिखेगी, ये वाली विंडो। ओके, तो यहाँ से सिंपली आप लॉन्च पर क्लिक कर देना तो आपका eclipse ओपन होने लगेगा। नहीं तो आप सिंपली यहाँ से ऊपर वाली बटन से इसको कट कर देना जब आपका ये इस तरह से लॉन्च दिखने लगे। और यहाँ से कट करने के बाद यहाँ पर आप क्लिक करके उसे कट कर देना। ओके, यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपका eclipse ऑटोमेटिक लॉन्च हो जाएगा। जैसे इंस्टॉल हुआ वैसे ही लॉन्च हो जाएगा अगर आपने लॉन्च यहाँ से कर दिया तो। नहीं तो आप इसको यहाँ से सिंपली क्लोज कर दीजिए और क्लोज करने के बाद मैनुअली आप यहाँ से भी अपने eclipse को क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली आप इसको डबल क्लिक करिए और इस तरह से आपका ये eclipse IDE ओपन हो जाएगा। ओके, जब ये eclipse पहली बार ओपन होगा ना तो ये आपको एक वर्क स्पेस बताना पड़ेगा। वर्क स्पेस मतलब कि आपका कोई भी फोल्डर जहां पर आप अपने प्रोजेक्ट को रखना चाहते हैं। देखिए कह रहा है select directory as work space, तो आप सिंपली क्या करिए, कोई भी एक फोल्डर बना लीजिए जहां पर आप अपने जहां पर आप अपने प्रोजेक्ट को रखना चाहते हो। ओके, तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं एक नया फोल्डर बना लेता हूँ और इसको मैं अपना वर्क स्पेस बना लूँगा, लिख लूँगा मैं my Java work space W S हमने ऐसे इस तरह से लिख दिया, माई जावा वर्क स्पेस हमने नाम दे दिया। और उसके बाद यहाँ से आप ब्राउज करिए। ब्राउज करने के बाद इसी फोल्डर को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो आप डेस्कटॉप में जाइए और यहाँ से माई जावा डब्ल्यू एस जो फोल्डर हमारा है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। ये वाला, ये वाला फोल्डर सेलेक्ट करके ओपन कर लीजिए। और ओपन करने के बाद ये वाला फोल्डर आपको यहाँ पर उसका पाथ आ जाएगा और यहाँ सिंपली आप लॉन्च कर दीजिए। जब आप लॉन्च कर दोगे तो आपका eclipse ओपन हो जाएगा। अब ये हमारा सिस्टम थोड़ा स्लो है, ओके, इसकी पावर बहुत ज़्यादा नहीं है, तो थोड़ा सा टाइम मिलेगा eclipse ओपन होने में, पहली बार जब आप ओपन करोगे तो। ओके, तो ये हमारा ओपन हो रहा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर मैं आपको सिंपल सा प्रोग्राम करके दिखाता हूँ। और अभी तक देखिए जो भी हमने कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, चाहे वो पैकेज के कॉन्सेप्ट हों, है ना, या जो भी हम क्लास वगैरह कॉन्सेप्ट बनाते हैं, तो यहाँ पर सिंपली आपको देखना पड़ेगा कि हम लोग किस तरह से इस आईडीई में पैकेज बनाते हैं और पैकेज के अंदर किस तरह से हम लोग क्लास बनाते हैं। तो सिंपली सब कुछ जीयूआई फॉर्मेट में होगा, आपको बटन क्लिक करना है और सब कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देना है, ऑटोमेटिक आपका प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा और आप जावा फाइल्स में कोडिंग अपने कर दोगे। समझ बात आई आपको? ओके, तो ये हमारा ओपन हो जाने, ओपन हो जाने देते हैं अपने eclipse को यहाँ पर। तो ये देखिए यार हमारा eclipse ओपन हो गया। पहली बार ओपन होगा तो ये इस तरह से रहेगा। हम इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं और यहाँ पर आपको कुछ सारी चीज़ें हैं, अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो सिंपली आप इसको यहाँ से कट कर दीजिए। कट करने के बाद थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट करिए। ओके, अब यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर आपको कई सारे सेक्शंस दिखाई दे रहे हैं eclipse में, है ना। आपको ये एक सबसे लेफ्ट में सेक्शन दिखाई दे रहा है, एक ये नीचे वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है और एक ये वाला बड़ा वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर कुछ सेक्शन है और यहाँ पर कुछ सेक्शन है, है ना। तो यहाँ पर कई सारे सेक्शंस बने हुए हैं। तो बेसिकली हम इनको बारी-बारी समझते हैं। उससे पहले आप क्या करिए, आप यहाँ पर आइए। यहाँ पर देखिए टॉप राइट कॉर्नर पे यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर ले जाता हूँ तो लिखा है ओपन प्रॉस्पेक्टिव, और उसके बगल वाला जो है यहाँ पर देखिए लिखा है जावा। इसका मतलब ये हमारा जावा का प्रॉस्पेक्टिव ओपन है। हम इसमें सिंपली Core Java के प्रोग्राम को लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं? Core Java के प्रोग्राम को अपने हम लिख सकते हैं। लेकिन जब हम आगे वेब टेक्नोलॉजी वाली चीज़ें करेंगे, हम लोग इस सर्वलेट जेएसपी वाले कॉन्सेप्ट सीखेंगे, तो हम लोगों को ये जो जावा का प्रॉस्पेक्टिव अभी है इसको चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, अपने जावा का जो एडवांस वाला वर्जन है, जावा ई है, उस, उसका प्रॉस्पेक्टिव ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए लिखा ओपन प्रॉस्पेक्टिव है ना, टूल टिप में आपको दिख रहा है ओपन प्रॉस्पेक्टिव। यहाँ पर सिंपली आप क्लिक करिए। जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये प्रॉस्पेक्टिव आ जाएंगे। और जब हम लोग एडवांस जावा का प्रोजेक्ट करेंगे, देखिए यहाँ पर है ना एक जावा ई ई, इसको आप ओपन कर लीजिए। जैसे आप इसको ओपन करोगे, देखिए ये जीयूआई का जो फॉर्मेट है ये थोड़ा बहुत इधर उधर चेंज होगा। देखिए चेंज हुआ ना, और ये देखिए कि अभी जो सिलेक्टेड है वो जावा का ई ई वाला सिलेक्टेड है। देखिए यहाँ पर ब्लू कलर में है, इसका मतलब जावा का जो ई ई पर्सपेक्टिव है वो ओपन हुआ है यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको ना कुछ चीज़ें नहीं दिख रही हैं, जैसे जब आप प्रोग्राम को रन करोगे तो जो आपका आउटपुट होगा वो कंसोल में दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए मार्कर्स है, प्रॉपर्टीज़ है, सर्वर्स है। ये सर्वर्स हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे जब हम लोग सर्वलेट या जेएसपी या एडवांस जावा कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ओके। और यहाँ पर डेटा सोर्स एक्सप्लोजर है, स्निपिट, स्निपिट्स है, है ना। और यहाँ पर लेकिन जो हमारा आउटपुट दिखता है, तो अभी देखिए, अभी फिलहाल हम लोग क्या करने वाले हैं, हम भी तक हमने Core Java को सीखा है, है ना। तो आज अभी हम Core Java के प्रोग्राम को बनाना सीखेंगे। तो अभी ये जो Core Java का हम प्रोग्राम बना रहे हैं तो ये मुझे सर्वर्स वगैरह की ज़रूरत नहीं है। जो ये मावेन वगैरह प्रोजेक्ट यहाँ पर है, डायनेमिक वेब प्रोजेक्ट है, है ना। ये डायनेमिक वेब प्रोजेक्ट या मावेन प्रोजेक्ट हम लोग तब बनाते हैं जब हम लोग सर्वलेट जेएसपी या स्प्रिंग वगैरह का यूज़ करके प्रोजेक्ट बनाते हैं, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट वहाँ पर बनते हैं। तो अभी हम लोग सिंपल Core Java की कोडिंग करने वाले हैं, तो हम लोग अपना पर्सपेक्टिव यहाँ से चेंज कर देते हैं। हालांकि यहाँ पर भी आप लिख देंगे जावा का प्रोजेक्ट बना लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे जावा का अगर आपको Core Java का प्रोजेक्ट बनाना है तो यहाँ पर आपको एक जावा का प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा। देखिए कहीं पर है java Project बनाने का ऑप्शन, यहाँ पर देखिए नहीं है। आप यहाँ फाइल में जाइए, न्यू में जाइए। न्यू में जाने के बाद यहाँ पर देखिए क्या आपको कोई ऑप्शन मिल रहा है, ओके। तो फाइल में जाइए, न्यू पे जाइए और यहाँ पर अदर्स में जाइए। जब आप अदर्स में जाओगे तो यहाँ पर आप लिखो, आ, कुछ भी आप टाइप करो, लेट से java Project. तो यहाँ पर देखिए java Project का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आप java Project बना सकते हो, ओके। नहीं तो आप क्या करिए, अपना पर्सपेक्टिव चेंज कर लीजिए। अभी आपका जो पर्सपेक्टिव है वो जावा ई है, तो आप यहाँ बगल वाले में क्लिक करिए जावा में, है ना। या तो आप पर्सपेक्टिव ओपन कर लिए और ये जावा का जो डिफॉल्ट वाला पर्सपेक्टिव है आप इसको क्या करिए, यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। आपका जावा का पर्सपेक्टिव ओपन हो गया है, आप यहाँ पर Core Java के प्रोजेक्ट को बना सकते हो। अब यहाँ नीचे देखिए, जो ये नीचे आपको ऑप्शंस मिल रहे थे, प्रॉब्लम्स है, जावा डॉक्स है, डिक्लेरेशन है, अभी चेंज हो गया है। यहाँ पर ना एक ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है, मैं बताता हूँ। आप तो यहाँ विंडोज़ में जाइए, शो व्यू में जाइए और कंसोल वाला ऑप्शन यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए। ये कंसोल भी यहाँ पर आपको दिखने लगेगा। तो जब आप जावा के प्रोग्राम को रन करोगे तो जो आउटपुट होगा वो इसी कंसोल वाली विंडो पर यहाँ पर दिखेगा। तो ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं था, तो हमने विंडोज़ पे जाके शो व्यू में जाके इस कंसोल वाले ऑप्शन को क्लिक कर लिया है, ठीक है। अभी हम लोगों को java Project बनाना है, तो यहाँ पर देखिए लिखा है क्रिएट अ java Project. आप यहाँ से भी क्लिक करके बना सकते हैं, इसे क्लिक करिए और यहाँ पर आप प्रोजेक्ट का नाम देखिए रखिए और आगे प्रोसीड करिए। नहीं तो आप यहाँ फाइल में जाइए, ओपन में जाइए और यहाँ पर देखिए सबसे पहले न्यू में जाइए, java Project है, इसको क्लिक करिए और यहाँ पर लेट से मैं लिख देता हूँ डेमो प्रोजेक्ट। हमारा डेमो प्रोजेक्ट हो गया और यहाँ पर सब कुछ इसको बाय डिफ़ॉल्ट आप छोड़ दीजिए, सब कुछ है ना। और यहाँ पर देखिए जावा का जो भी वर्जन आपने इंस्टॉल करके रखा होगा वो ऑटोमेटिक यहाँ से सब कुछ ले लेगा और यहाँ से सिंपली आप नेक्स्ट करिए।
नेक्स्ट करिए आप। नेक्स्ट करने के बाद थोड़ा सा वेट करिए, अब ये प्रोजेक्ट को आपको क्रिएट करेगा। देखिए यहाँ पर आ चुका है, है ना। और यहाँ से आप सिंपली फिनिश कर दीजिए। देखिए ये आपका प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर है, यहाँ पर एस आर सी है। ओके, फिनिश कर दीजिए आप। फिर ये क्या कह रहा है कि, अ, जनरेट कमांड्स, ये सब हम अभी क्रिएट नहीं करते हैं, बंद कर देते हैं। और हमारा जो जावा का प्रोजेक्ट है डेमो प्रोजेक्ट, ये जो प्रोजेक्ट हमने बनाया ये हमारा प्रोजेक्ट देखिए यहाँ पर बन चुका है। अब इस डेमो प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पर देखिए जे आर ई सिस्टम लाइब्रेरीज हैं, तो ये जावा की जो चार फाइल्स हैं यहाँ पर हैं जिनको हम लोग यूज करते हैं। ओके, और यहाँ पर एक एस आर सी नाम का फोल्डर है। तो जो ये एस आर सी फोल्डर है इसी के अंदर हम लोग बनाएंगे पैकेज। और हमें ये बात बहुत अच्छी तरह से पता है कि हम लोग जो पैकेज बनाते हैं वो मतलब कि पैकेज बनाते हैं उसके अंदर क्लास बनाते हैं। तो ये जो एस आर सी वाला फोल्डर आपको दिख रहा है यहीं पर हम लोग बनाएंगे पैकेज। और पैकेज बनाने के लिए सिंपली आप इस पर राइट क्लिक करिए। आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है। आप यहाँ पर राइट क्लिक करिए और न्यू पे जाइए और यहाँ से पैकेज वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए। हाँ, तो यहाँ पर देखिए सोर्स फोल्डर जो है एस आर सी, तो एस आर सी इस फोल्डर के अंदर आपका पैकेज बनेगा और यहाँ पर आपको पैकेज का नाम देना है। तो लेट्स से मैं पैकेज का नाम दे देता हूँ काम डॉट डेमो, ऐसे डेमो वन दे दिया, काम डॉट डेमो वन दे दिया और यहाँ से फिनिश कर दिया। तो यहाँ पर हमारा एक पैकेज बन गया। अब हमें पता है कि पैकेज क्या होते हैं, कई सारी क्लास का कलेक्शंस होते हैं। तो हम कई सारे पैकेज अपने इस प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। लेट्स से हमने लिख दिया काम डॉट डेमो टू, जितने भी हम पैकेज चाहें उतने उतने पैकेज हम लोग बना सकते हैं। पैकेज हम लोग बनाते क्यों हैं? ताकि हम जो क्लास है हमारे पास, हो सकता है कुछ हमारे पास क्लास ऐसी हो जो सेम टाइप की क्लास हो या सेम तरह के टास्क को परफॉर्म करती हैं, तो उनको हम लोग क्या करेंगे, पैकेज के अंदर ग्रुपिंग कर देंगे। तो इससे हमारा कोड मेंटेनेंस जो होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो हम कई सारे इस तरह से क्या कर सकते हैं, प्रोजेक्ट, अ, पैकेज बना सकते हैं और पैकेज के अंदर हम लोग क्लास बनाएंगे। तो फिर से आप पैकेज को सिलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए और न्यू पे जाइए और यहाँ पर क्लास का ऑप्शन है। तो हम लोग पैकेज के अंदर क्लास बनाते हैं। तो क्लास का नाम दीजिए, लेट से मैं दे रहा हूँ यहाँ पर हेलो वर्ल्ड हमारी क्लास का नाम है और यहाँ से आप फिनिश कर दीजिए। अब जब ये क्लास बनेगी तो आप इसको देखिए क्या यहाँ पर है, क्या क्या पहले से प्रेजेंट है। अब यहाँ पर मैं फ़ॉन्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। तो मुझे फ़ॉन्ट को बड़ा करना है ना, तो मैं क्या करता हूँ, विंडोज़ पर चलता हूँ, डिफरेंस यहाँ प्रेफरेंसेस में जाइए आप और यहाँ पर जनरल में जाइए, अपीयरेंस में जाइए और कलर्स एंड फ़ॉन्ट्स में जाइए। ओके, उसके बाद आप यहाँ पर बेसिक में जाइए और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आइए, यहाँ पर लिखा है टेक्स्ट फॉन्ट, हाँ ये वाला इस, आपको ये सिलेक्ट करिए और यहाँ से एडिट करिए। ओके, एडिट जब आप यहाँ से करोगे तो आपको ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आप देखिए इसको बढ़ा दीजिए थोड़ा सा, ये बड़ा हो जाएगा। मैं इसको 14 कर लेता हूँ अभी के लिए, अप्लाई कर देता हूँ और अप्लाई एंड क्लोज कर देता हूँ, तो ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है। ओके, अब इसके अंदर सिंपली देखिए जब ये क्लास बनी तो सबसे ऊपर वाली लाइन क्या लिखी है, पैकेज लिखा है, मतलब ये वाली क्लास इस पैकेज के अंदर है। और आपको अगर याद हो तो जब हम लोग नोटपैड का यूज़ करके पैकेज बनाया करते थे, जब हम लोग नोटपैड में कोडिंग करते थे तो सबसे पहली लाइन के रूप में हम लोग पैकेज और पैकेज का नाम लिखते थे। तो जब हम लोग अपनी क्लास को कंपाइल करते थे तो जो डॉट क्लास फाइल हुआ करती थी हमारी इसी पैकेज के अंदर बन जाया करती थी। आफ्टर ऑल जो पैकेज है वो फोल्डर ही तो है। तो देखिए जब हमने क्लास बनाया इस, इस पैकेज के अंदर तो ऑटोमेटिक ये पैकेज यहाँ पर आ गया है, पैकेज का नाम। अब इसके अंदर हम लोग बना लेते हैं क्या, मेन फंक्शन। तो मेन फंक्शन बनाने के लिए सिंपली आप मेन टाइप करिए और यहाँ पर क्या करिए आप, आप क्या करिए, ओके आप यहाँ पर मेन लिखिए। मेन लिखने के बाद कंट्रोल और स्पेस वाली बटन को क्लिक करिए तो यहाँ पर आपको ये सजेस्ट करेगा। तो ये मेन मेथड, इसको आप सिलेक्ट करके इंटर कर दीजिए तो आपका मेन मेथड ऑटोमेटिक आ जाएगा। समझ बात आई। फिर उसके बाद आपको system dot out dot println लिखना है, तो आप लिखिए S C S Y S O लिखिए और फिर से कंट्रोल स्पेस वाली बटन दबाइए तो ऑटोमेटिक ये कंप्लीट हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर लिखिए हेलो वर्ल्ड, कुछ भी आप लिख दीजिए यहाँ पर और इसको सेव करिए। और सेव करने के बाद जो रन का ऑप्शन है यहाँ पर देखिए, run hello world dot Java file, इसी को रन करना है। आप सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर देखिए नीचे कंपाइल हो रहा था ना, दिखा रहा था कुछ, और आप इसको ऊपर नीचे इस तरह से कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया है, है ना। तो ये बेसिक कोर जावा का प्रोग्राम हमने यहाँ पर रन करके आपको दिखाया है। अब देखिए यहाँ पर ना कई सारी चीज़ें हैं, कई सारे ये क्या बने हैं, सेक्शंस बने हैं। तो ये सेक्शंस कभी-कभी गायब हो जाएं तो आप परेशान मत होना। जैसे यहाँ पर देखिए मिनिमाइज मैक्सिमाइज का ऑप्शन दिया है, तो मैं इसको अगर यहाँ से देखिए इसको मिनिमाइज कर दूं तो वो ऑप्शन कहाँ चला गया, हट गया। लेकिन वो ऑप्शन के लिए यहाँ पर वो ऑप्शन है, अगर आपको रीस्टोर करना है तो यहाँ पर आप फिर से क्लिक करिए, ये आपका जो पैकेज एक्सप्लोरर है ये आ जाएगा। तो यहाँ से आप इसको मिनिमाइज करिए और यहाँ से आप इसको ओपन कर लीजिए इस तरह से, है ना। इसी तरह से इधर भी है, जैसे यहाँ पर देखिए मिनिमाइज का ऑप्शन, आप इसको मिनिमाइज कर दीजिए, आप इसको भी मिनिमाइज कर दीजिए। अगर आप उनको फिर से लाना है तो फिर से आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, वो ऑटोमेटिक यहाँ से आ जाएंगे। इन, इन दोनों को हमेशा आप मिनिमाइज करके ही रखा करो, ओके। और यहाँ पर आप देखो अगर आप इसको मिनिमाइज कर दोगे यहाँ से तो ये बड़ा हो जाएगा, और उसके बाद जब आप प्रोग्राम को रन करोगे तो ऑटोमेटिक ये बगल में ओपन कर रहा है इस तरह से, यहाँ पर देखिए, है ना। तो इस तरह से आप इसको भी कर सकते हो। और नहीं तो आप क्या करिए, यहाँ पर जो ऑप्शन था आपका ये कंसोल वाला, ये इसके लिए रीस्टोर का यहाँ पर क्लिक कर दिए, ऑटोमेटिक नीचे यहाँ पर आ जाएगा, है ना।
ओके, तो इस तरह से आप यहाँ पर अगर ये ऑप्शन आपके पास गायब हो जाए, इस तरह से सब कुछ गायब हो जाए, तो आपको डरना नहीं है। आपको यहाँ पर जो मिनिमाइज वाला ऑप्शन है इसको रिस्टोर पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से इस तरह से कोडिंग करिए। तो अब से हम लोग जो भी Programming करेंगे वो अपने इस eclipse IDE का यूज़ करेंगे और आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। तो देखिए यहाँ पर प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर देखिए, अगर आप इस वाले डेमो के पैकेज के अंदर कुछ क्लास बनाएंगे तो वो क्लास उस पैकेज के अंदर बनेगी। और जब आप क्लास क्रिएट कर रहे हो तो आपको कुछ सिंपली यहाँ पर क्या करना, राइट क्लिक न्यू पे जाइए। अगर आपको पैकेज बनाना है तो पैकेज वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए, आपको क्लास बनाना है तो क्लास वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए, आपको इंटरफेस बनाना है, इनम बनाना है तो इनके ऑप्शन भी सिलेक्ट करिए। हालांकि अभी तक हमने इंटरफेस इनम को पढ़ा नहीं है, लेकिन जब पढ़ेंगे तो हम बना लेंगे। ओके, आई होप कि आपको ये ओवरव्यू समझ में आया होगा कि eclipse IDE होता क्या है, इसको हम लोग किस तरह से यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं और किस तरह से बेसिक सिंपल प्रोग्राम को हम लोग रन करते हैं। So thank you.